तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि आप समसंग के किसी भी डिबाइस में नए चार्जिंग अनिमेशन को किस तरह से अपलाई कर सकते हैं काफी सारे आपको नए चार्जिंग अनिमेशन देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं तो वीडियो को अंतर तक देखेगा और लाइक कर देजिएगा इस वीडियो को लाइक डारगेट हम लोग रखते हैं 90 लाइक ले लाइक आपको अपने डिवाइकन को जरूर से प्रिस कर देजियेगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्यूश और आप देखरें हैं हमारा यहाँ पर agree and continue यहाँ पर आपको काफी सारे ने charging animations देखने को मिल जाएंगे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी यह load हो रहा है recommended हो गया free zone हो गया काफी सारे यहाँ पर आपको charging animations देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर यह load हो रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं charging animations देखने को मिल जाएंगे जैसे कि यह charging animation है तो यहाँ पर आपको एक add देखना पड़ेगा उसके बाद यह unlock होगा तो watch add to unlock पे आपको click कर देना है उसके बाद यह unlock हो जाएगा यहाँ पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर set now पे click करना है यहाँ पर इसे इनेबल कर देना है उसके बाद आपको set now पे यहाँ पर कर देना है click उसके बाद यहाँ पर यह set हो जाएगा तो आप इस तरह से कोई भी जो charging animation है वो यहाँ पर apply कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ तो यहां पर मैंने connect किया यहां पर देख सकते हैं charging animation show कर रहा है थोरी देर के लिए जो default charging animation है वो भी show करता है तो यहां पर मैं आपको कोई और charging animation apply कर के दिखा देता हूँ यहां पर आपको उसी तरह से यहां पर apply कर देना है और यहां पर set हो जाएगा तो आप इस तरह से apply कर सकते हैं काफी सारे आपको charging animations दिखने को मिल जाएंगे इस application के अंदर तो आपको अगर नए charging animations apply करने हैं तो आप इस application के बदद से कर सकते हैं तो यही था आज किस वीडियो में उमीद है आपको वीडियो पसंदाई होगी अगर वीडियो पसंदाई होगी वीडियो को कर देजेगा लाइक चैनल पे अगर पहली बराएं तो चैनल को कर देजेगा सब्सक्राइब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहंद वन्दे मात्रम